राइजिंग rajasthan यानी इन्वेस्टर समिट को लेकर Rajasthan की सियासत में भी आज फील गुड फैक्टर रहा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Rajasthan पहुंचे, उन्होंने इस इन्वेस्टर समिट का उद्घाटन किया, उनका संबोधन भी हुआ। तमाम नेता और जो उद्योगपति हैं, निवेश निवेशक हैं, वो इस इन्वेस्टर समिट में शामिल रहे। और ये फील गुड फैक्टर जो है, जो तस्वीर आज इन्वेस्टर समिट की हमने देखी है, दो दिन और बरकरार रहेगी। लेकिन इसके पीछे Rajasthan की राजनीति में हलचल है। हलचल के पीछे वही नाम जिस नाम के चलते बीते दिनों टोंक और समरावता में कहीं ना कहीं एक बवाल की स्थिति हमने देखी थी। दूसरा नाम बाबा Kirodi का है, जो आज इन्वेस्टर समिट में तो नजर आए, लेकिन क्या उनके तेवर अभी भी बागी नेता की तरह ही हैं, बागी मंत्री की तरह ही हैं, और उखड़े उखड़े बाबा Kirodi क्यों नजर आए? तो आज के सवाल क्या है, जरा ये सुन लीजिए। एक एक करके आपको बताता हूं कि आज किन सवालों के जवाब टटोलने की कोशिश करेंगे। पहला सवाल ये, Naresh Meena मामले पर क्या फिर Rajasthan में बवाल होगा? यह सवाल हम क्यों पूछ रहे हैं? दरअसल Naresh Meena समरावता कांड के बाद से लगातार वो जेल में बंद हैं, लेकिन अब उनको लेकर कुछ ऐसी खबर सामने आ रही है जिससे यह अंदेशा लगाया जा सकता है या जिसकी आशंका जताई जा रही है कि अब इस मामले को लेकर एक बार फिर से किसी तरह के बवाल होने की संभावना है। दूसरा सवाल, आखिर समरावता पीड़ितों के दर्द पर किसने नमक छिड़क दिया? यह भी सवाल है, क्योंकि Naresh Meena का जिक्र उठा है, समरावता में पुलिस या बर्बरता का जिक्र उठा है, आखिर क्यों, वजह क्या है? आखिर उन पीड़ितों के दर्द पर किसने नमक छिड़ा छिड़का, उनके दर्द को किसने कुरेदना शुरू किया? तीसरा सवाल, राइजिंग Rajasthan में भी क्या बाबा Kirodi नाराज दिखे? देखिए, जिस तरीके का रुख बीते दिनों बाबा Kirodi का रहा है, अपनी सरकार से नाराजगी उन्होंने दिखाई है और बीते दिनों एक मामले में उन पर केस भी इसी सरकार में जिसमें वो मंत्री हैं दर्ज किया गया। अब राइजिंग Rajasthan समिट में पहुंचे तो लगा कि शायद नाराजगी दूर हो गई, सरकार का बाबा हिस्सा है। लेकिन क्यों आखिर हम ये कह रहे हैं कि बाबा ने इस समिट पर भी नाराजगी दिखाई, वो आपको बताएंगे। और चौथा सवाल ये, क्या पीएम मोदी और सीएम भजनलाल तक ही सीमित रह गया है ये इन्वेस्टर समिट?
यह भी सवाल है। इन चारों सवालों के जवाब टटोलने की कोशिश आज आगे करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि Rajasthan की राजनीति, उसके सटीक विश्लेषण और अंदर की खबरें दिखाने वाला स्पेशल शो INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। देखिए, सबसे पहला जो हमारा सवाल था कि क्या Naresh Meena मामले पर फिर से Rajasthan में बवाल हो सकता है, स, ये सवाल क्यों है और दरअसल इसके जवाब की जरूरत क्यों महसूस हो रही है। टोंक हिंसा के बाद से लगातार जब थप्पड़ कांड हुआ, उसके बाद से लगातार Naresh Meena जो है वो जेल में बंद हैं और एक बड़ा अपडेट यह है कि कोर्ट की तरफ से उनकी जमानत याचिका को भी खारिज किया गया है। अब जमानत खारिज हुई है तो जाहिर तौर पर Naresh Meena को कुछ और समय तक जेल में बंद रहना पड़ेगा। लेकिन Naresh Meena के समर्थकों को यह पसंद नहीं आ रहा, Naresh Meena के समर्थकों को यह रास नहीं आ रहा, समरावता के उन पीड़ितों को पीड़ितों को यह पसंद नहीं आ रहा जिन्होंने अपनी मांग उठाई थी अपने गांव के प्रखंड में बदलाव को लेकर, लेकिन उन पर पुलिसिया बर्बरता हुई, उन पर लाठियां चलाई गई, उनके सर फोड़े गए, हाथ तोड़े गए। और जब मामला सुलझाने की, उसकी मध्यस्थता करने की बात हुई, समझौते की बात हुई, तो सरकार ने मुआवजे का आश्वासन तो दे दिया, लेकिन अब मुआवजे को पूछने वाला कोई नहीं है। पीड़ितों को मुआवजा नहीं मिला। जो लोग जेल में इस पूरे मामले में बंद हैं उनके लिए कोई राहत की खबर नहीं है। तो इस मामले में सर्व समाज की एक महापंचायत हुई। सर्व समाज की महापंचायत कांग्रेस नेता प्रहलाद गुंजल के नेतृत्व में हुई। तमाम जो नेता थे, समाज के लोग थे, वो पहुंचे और समरावता में समरावता के पीड़ितों को न्याय न मिलने का मुद्दा इस महापंचायत में छाया रहा। अब महापंचायत की तरफ से, सर्व समाज की तरफ से एक अल्टीमेटम दे दिया गया। अल्टीमेटम यह है कि भाई पंद्रह तारीख तक अगर वो मांगे नहीं मांगी गई, जिसमें भले पीड़ितों के मुआवजे की बात हो, जो जेल में बंद निर्दोष लोग इस मामले में हैं, उनकी जमानत की रिहाई की बात हो और कहीं ना कहीं Naresh Meena की रिहाई की मांग भी इस महापंचायत का एक आधार रहा। अब महापंचायत की सर्व समाज के लोग जुटे तो लोगों ने इस बार इस बात पर सहमति बनाई कि अगर सरकार जो अभी इन्वेस्टर समिट राइजिंग Rajasthan में व्यस्त है, जो फील गुड फैक्टर ले रही है, जो एक बदलते Rajasthan की तस्वीर दिखा रही है, उनको ये बताना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा कि अभी न्याय समरावता को नहीं मिला, टोंक हिंसा मामले में अभी न्याय नहीं हुआ, अगर सरकार इस ओर नहीं देख रही, सरकार इस ओर ध्यान नहीं देगी, पीड़ितों को मुआवजा और न्याय नहीं मिलेगा तो फिर एक बड़ा आंदोलन होगा। सर्व समाज की इस महापंचायत में साफ कर दिया गया कि बड़ा आंदोलन होगा। पंद्रह दिन, पंद्रह तारीख तक का, पंद्रह दिसंबर तक का अल्टीमेटम दिया गया है। पंद्रह तारीख के बाद यह साफ किया गया कि लोग, सर्व समाज के लोग सड़कों पर उतरने के लिए मजबूर हो जाएंगे। अब देखिए, तीन दिन तक तो सरकार इन्वेस्टर समिट में व्यस्त है और इसके बाद पंद्रह तारीख तक का अल्टीमेटम भजनलाल सरकार के को दे दिया गया है। अब सवाल यह कि क्या वाकई जिस तरह से असंतोष समरावता पीड़ितों में बढ़ता जा रहा है, मुआवजे का ना मिलना, निर्दोष लोग जो गिरफ्तार जेलों में बंद हैं उनकी रिहाई ना होना, इस मामले में क्या आश्वासन देने के बाद भी सरकार उनकी उम्मीदों पर जब खरा नहीं उतर रही तो क्या यह असंतोष और बढ़ेगा? सरकार के लिए मुश्किल और बढ़ेगी। समरावता के लोग, सर्व समाज के लोग एक बार फिर सड़कों पर आने पर मजबूर होंगे और ऐसा हुआ तो जो फील गुड फैक्टर आज Rajasthan में दिखाने की कोशिश की जा रही है, क्या वो तस्वीर बदलकर फिर एक बार संघर्ष की तस्वीर हमें दिखाई देगी? ये एक बड़ा सवाल। और सवाल ये भी, जो मेरा दूसरा सवाल इस INSIDE STORY का था कि आखिर समरावता पीड़ितों के दर्द पर नमक किसने छिड़क दिया, उनके दर्द को किसने कुरेद दिया? दरअसल इसके पीछे भी एक खबर है। खबर कांग्रेस सांसद हरीश मीणा से जुड़ी हुई है, जिन्होंने अपनी हाल के ही बयान में कह दिया कि लोकतंत्र में कभी-कभी चोर डकैतों से भी सर्टिफिकेट लेने की जरूरत पड़ जाती। उनका निशाना Naresh Meena की तरफ था। Naresh Meena ने लोक जो उपचुनाव हुए उसमें कांग्रेस के सांसद हरीश मीणा पर टिकट बंटवारे को लेकर और उनके टिकट कटवाने को लेकर कई आरोप लगाए थे और उसी के बाद उन्होंने कांग्रेस से बागी होकर उपचुनाव देवली उनियारा सीट से लड़ा था। अब टारगेट किया Naresh Meena को, तो कहीं ना कहीं Naresh Meena के जो समर्थक हैं, जो समाज के लोग हैं, उनकी भावनाएं एक बार फिर आहत हुई हैं और जो ये बड़ा आंदोलन करने की चेतावनी और अल्टीमेटम दिया जा रहा है, क्या हरीश मीणा के ही इस बयान का नतीजा है? और क्या ये हरीश मीणा ने जानबूझकर किया? क्या हरीश मीणा सरकार और समरावता पीड़ितों के कंफ्लिक्ट को एक बार फिर से भड़काना चाहते हैं?
वो फिर एक इस तरह का संघर्ष जो समरावता में टोंक में हुआ, उस तरह के संघर्ष की एक तस्वीर फिर से सरकार के सामने खड़ी कर देना चाहते हैं, यह सवाल है। अब हरीश मीणा ने इस तरह का बयान दिया, इसके पीछे की वजह क्यों इस तरह का जब मामला इस पूरे इस मामले में जब Kirodi मीणा की तरफ से मध्यस्थता की गई, मामले को सुलझाने की पूरी एक कवायद की गई, बावजूद इसके क्यों फिर इस मामले में एक तरीके से कहा जाए तो पेट्रोल छिड़का जा रहा है। खैर, अब अल्टीमेटम दिया है तो सरकार का क्या रुख होगा और सर्व समाज इस पूरे मामले पर क्या आगे एक्शन लेंगे। पंद्रह तारीख के बाद या पंद्रह तारीख से पहले मामला सुलझा लिया जाएगा, इस पर नजरें बने रहेंगी। अब राजी, रा, राइजिंग rajasthan पर भी आते हैं, जहां पर आज मैंने कहा कि फील गुड फैक्टर सरकार महसूस कर रही होगी और rajasthan वासियों को भी महसूस कराने की कोशिश कर रही होगी। Rajasthan में इन्वेस्टमेंट आएगा, नए Rajasthan की तस्वीर, राइजिंग rajasthan की तस्वीर आज दिखाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन आज इस इन्वेस्टर समिट में बाबा Kirodi पहुंचे तो उनसे पूछा गया कि भाई आपको मंत्री के तौर पर समझा जाए, सरकार का हिस्सा के तौर पर समझा जाए या एक केवल नेता के तौर पर आपने इस इन्वेस्टर समिट में शिरकत की है, तो वहां पर थोड़ा सा बाबा के बयान ने उनकी बगावती रुख का एक फिर से तस्वीर दिखा दी, उनके रुख को दर्शा दिया। उन्होंने कहा कि आप भजनलाल से पूछिए कि आखिर मैं किस हैसियत से इस इन्वेस्टर समिट, समिट में शामिल हुआ हूं। कुछ इस तरह की बात बाबा Kirodi करते नजर आए। ऐसा लगा कि जिस तरह से उन पर केस दर्ज हुआ, सीआई कविता शर्मा के साथ जब एसआई भर्ती परीक्षा की को रद्द किए जाने की मांग को लेकर जो अभ्यर्थी और छात्र मांग कर रहे थे, उनको हिरासत में लेने के लिए जब सीआई कविता शर्मा पहुंची, उस विवाद में राजकार्य बाधा डालने का जो पूरा मामला था और जिस तरीके से उन पर केस दर्ज हुआ, वो नाराजगी है, सरकार से कंफ्लिक्ट उनका चला आ रहा है, वो चीज़ें अभी बरकरार हैं। यानी इस फील गुड फैक्टर में कहीं ना कहीं वो धुआं, वो चिंगारी, सरकार में सब कुछ all good all is well ना होने की जो चिंगारी है, जो धुआं है, वो दिखाई दे रहा है। अब ये धुआं, ये चिंगारी क्या शोला बन, बनकर Rajasthan की राजनीति में फिर से आग लगाएंगे? ये सवाल, और ये सवाल और भी ज्यादा मजबूत हो जाता है वो इसलिए, सवाल नंबर चौथा मेरा ये था कि प्रधानमंत्री तक या मुख्यमंत्री तक इन्वेस्टर समिट सीमित रह गया क्या, क्योंकि इन्वेस्टर समिट में कुछ एक विधायकों विधायकों को तो एंट्री तक नहीं मिल पाई।
तिजारा से जो विधायक हैं बाबा बालकनाथ, सुभाष मील, नौक्षम चौधरी, लगभग आधा दर्जन विधायक जो हैं वो गेट पर इंतजार करते रहे कि हम भी इस इन्वेस्टर समिट में शामिल होंगे, लेकिन उनको कहा जा रहा है कि प्रोटोकॉल था इसलिए एंट्री नहीं दी गई। अब सवाल यह है कि क्या प्रदेश में एक इन्वेस्टर समिट जो है सरकार की तरफ से आयोजित किया गया है और उसमें विधायकों को ही अगर एंट्री न दी जाए तो इस इन्वेस्टर समिट को लेकर सरकार का विजन क्या है? क्या बिना किसी विजन के सिर्फ एक feel feel good factor feel कराने के लिए इस इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया गया? क्या प्रधानमंत्री मोदी और सीएम भजनलाल तक फोकस करने के लिए इस इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया गया, जब विधायकों तक ही वो विजन जो है, विधायकों को ही इस विजन से दूर रखा जा रहा था, जा रहा है, तो फिर सवाल इस इन्वेस्टर समिट पर उठेंगे, क्योंकि कई आंकड़े भी हैं इन्वेस्टर समिट को लेकर। Rajasthan में कोई पहला इन्वेस्टर समिट नहीं हो रहा है, चाहे वसुंधरा राजे की सरकार रही हो या फिर पूर्व की गहलोत सरकार रही हो, हर एक सरकार में इस तरह के इन्वेस्टमेंट के कार्यक्रम किए गए, इन्वेस्टर समिट जो हैं वो किए गए, लेकिन क्या नतीजा रहा आंकड़ों के लिहाज से वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूं। देखिए, जो इन्वेस्टर समिट जब वसुंधरा की सरकार की अगर बात की जाए, उस दौरान तीन लाख चालीस हजार करोड़ रुपए के एमओयूज जो हैं वो साइन किए गए थे, लेकिन असल जो इन्वेस्टमेंट सरकार लेकर आ पाई थी वो तैंतीस हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट जो है वो धरातल पर इंप्लीमेंट करा पाई थी, यानी कुल मिलाकर 18% एमओयूज को इन्वेस्टमेंट में तब्दील वसुंधरा राजे सरकार कर पाई थी। स्ट्राइक रेट 18% का वसुंधरा राजे सरकार का था। गहलोत सरकार की बात की जाए तो बारह लाख तिरपन हजार करोड़ रुपए के एमओयूज जो हैं इन्वेस्टर इन्वेस्टर समिट में साइन किए गए थे और इसमें छब्बीस हजार करोड़ का निवेश ही जमीन पर धरातल पर हो पाया था। तो ये कुल मिलाकर एमओयूज के आंकड़े से जो अगर इंप्लीमेंट निवेश किया गया, जो इन्वेस्टमेंट रियल में आया, उसका दो परसेंट ही, एक तरीके से कहा जाए तो दो परसेंट ही स्ट्राइक रेट गहलोत सरकार का रहा एमओयूज को इन्वेस्टमेंट में तब्दील कर देने का। अब देखना होगा, डोटासरा भी कह रहे हैं कि भाई आप बताइए कि ये एमओयूज जो हैं, जितने लाख करोड़ की बात हो रही है, कितना परसेंट जो है भजनलाल सरकार इसको इन्वेस्टमेंट में तब्दील कर पाएगी, या फिर एमओयूज के नंबर गिनवा करके कितने लाख करोड़ के एमओयू साइन हुए, नंबर गिनवा करके बस जनता के बीच एक नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश की जाएगी। डोटासरा ने तो यहां तक कह दिया कि भजनलाल सरकार यह भी बताए कि आखिर इस इन्वेस्टर समिट को आयोजित करने में कितना सरकार का पैसा खर्च हुआ है, क्योंकि पहला ये कार्यक्रम नहीं है। देखिए, मुख्यमंत्री और कई मंत्री अधिकारी जो हैं विदेशों पर गए इस इन्वेस्टमेंट समिट को लेकर। इससे अलग एक राइजिंग Rajasthan का प्री समिट आयोजित किया गया, तो कुल मिलाकर एक भव्य तस्वीर फील गुड फैक्टर की दिखाने की कोशिश की गई। लेकिन ये फील गुड फैक्टर आखिर Rajasthan के लिए कितना गुड साबित हो पाएगा, ये एक सवाल है। खैर, इन्हीं सभी सवालों के साथ INSIDE STORY में इतना ही। जानकारी और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप भी इस मामले पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। Rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करिए। TV9 Rajasthan, नमस्कार।